हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने सोया चाप स्टिक बनाने जा रही हूँ। हम किस तरह से बनाते हैं तो इसे बनाने के लिए देखिए और ये किस तरह से हम स्टोर करके रख सकते हैं। इसे हम एक महीने तक स्टोर कर सकते हैं। ये मैंने एक कटोरी सोया की दाल ली है और ये एक कटोरी Soya Chunks लिए हैं। इनको मैंने रात भर पानी में भिगो के रख दिया था। अब सुबह में मैंने इनको अच्छे से धो लिया है और इनको मैंने अब बारीक पीसना है। कम से कम पानी का यूज़ करेंगे पीसते टाइम और बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाएँगे। जैसे हमने बड़ी का बनाया है, इसी तरह से हमें दाल का भी बिल्कुल बारीक पेस्ट बनाना है और कम से कम पानी डालना है। ज़्यादा पानी का यूज़ नहीं करेंगे। अब दोनों को मैंने पेस्ट बना लिया है, बिल्कुल बारीक। जितनी भी हमें बनानी है दोनों की मात्रा बराबर लेंगे। एक चम्मच नमक डाला है और ये मेरे पास 1 cup Maida है, इसे मैं थोड़ी थोड़ी डालूँगी और इसका डो तैयार करूँगी। सॉफ्ट डो तैयार करना है जिससे कि आसानी से बिल सके। इस हिसाब से हमें इसका डो तैयार करना है। एक साथ ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे मैदा को आवश्यकता के हिसाब से। ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाएंगे, सॉफ्ट डो ही लगाएंगे। अब मैंने आधा चम्मच ऑलिव ऑयल लिया है, इस पे हम लगा देंगे चिकनाई, कोई भी तेल या घी कुछ भी लगा लेंगे जिससे कि हाथों पे नहीं चिपके। अब ये डो तैयार हो गया है। अब हम इनकी लोइयाँ बना लेंगे। जिस तरह से पराठे रोटी बेलते हैं इसी तरह से बेल लेंगे, लेकिन थोड़ा मोटा बेलना है और बड़ा बेलेंगे। थोड़ी थोड़ी सी मैंने सूखी मैदा लगाई है दोनों साइड। अब इसकी लंबी लंबी पट्टियाँ काट लेंगे। साइड के ये छोटे पार्ट हटा देंगे। हम जो आइसक्रीम वाली स्टिक होती है उस पर इनको लपेट देंगे। अच्छे से कवर कर देंगे स्टिक को और आगे से भी थोड़ा सा दबा देंगे। इसी तरह से हमें सारी बनानी है, सब पर इसी तरह से लपेट देंगे।
सभी को इसी तरह से कवर करना है। लंबी लंबी पट्टियाँ काट लेंगे और स्टिक पर करते रहेंगे। सभी को इसी तरह से हमें स्टिक पर लपेटना है। सब पर ऐसी कवर कर लेंगे और पीछे से भी दबा देंगे और आगे से भी अच्छे से दबा देंगे, जिससे कि उबालते टाइम ये निकले नहीं। और एक भगोने में पानी उबलने के लिए रख देंगे या किसी कढ़ाई में। सभी को इसी तरह से कर लेंगे। अब ये सारी स्टिक हमारी बनकर तैयार हो गई हैं और मैंने पानी भी उबलने के लिए रख दिया था। अब इसमें हम एक एक स्टिक डालते रहेंगे, सारी डाल देंगे और 20 से 25 मिनट तक इन्हें अच्छे से उबाल लेंगे। जब ये इनका कलर चेंज होने लगेगा और उबलकर ऊपर को आने लगेंगी, तब हम इन्हें ठंडे पानी में डिप करेंगे। अब इनका कलर भी चेंज हो गया है और 20 मिनट हो गई हैं। एक दो मिनट और उबाल कर इन्हें हम ठंडे पानी में डाल देंगे। ये मैंने बिल्कुल ठंडे पानी में डाली है, सभी को इसी में डालना है। और आधा घंटे के बाद हम इन्हें, जब ये बिल्कुल ठंडी हो जाएंगी तब हम इन्हें स्टोर कर सकते हैं। अब हम जिपलॉक बैग लेंगे, उसमें डाल देंगे जो भी हमें स्टोर करनी है और जो हमें अभी बनानी है वो हम बाहर ही रख लेंगे। और ये काफ़ी टाइम तक चल जाती हैं। जब हमें दोबारा से यूज़ करनी हो तब हम इन्हें एक बार फिर से उबाल लेंगे और फिर हम इन्हें यूज़ कर सकते हैं। ये मैं जहाँ बर्फ़ जमती है उधर आइस वहाँ पर रख दूँगी। अब ये हमारी सोया स्टिक बनकर तैयार हो गई हैं। Thank you.